साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल Easy Study Pharmacy पे। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे करी ट्री, मीठी नीम कहते हैं जिसको साथियों, एंड पर्वत निम्ब भी कहते हैं, इंडियन जो है मीठी नीम ट्री भी कहते हैं। साथियों इसका घरों में जो है वेजिटेबल्स खाना बनाने में और जो है दाल वगैरह छौंकने में काम में लाया जाता है और ये जो है हर घर में लगभग पाया जाता है। जैसे कि हमारे यहाँ छत पे ये जो है हमने लगाया हुआ है। ये बहुत ही बेनिफिशरी है, एक तरह से ये जो है आयुर्वेदिक प्लांट है। इसके बहुत ही अनेक फ़ायदे हैं, बहुत से हिडन फ़ायदे हैं। तो साथियों पूरे फ़ायदे के बारे में तो बात करना बहुत मुश्किल होगा, वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। सबसे पहले साथियों बात करेंगे जो इसका बायोलॉजिकल सोर्स है, मुराया कोई इंजी, को इंजी, K O E N I J I G I I, Murraya koenigii इसका जो है बायोलॉजिकल सोर्स है। और जो फैमिली है इसकी साथियों ये रूटेसी है, रूटेसी फैमिली की जो है का उसका जो है ये ट्री है, प्लांट है। साथियों इसको जो हिंदी में है करी पत्ता के नाम से जानते हैं, मीठी नीम के नाम से, एंड कट नीम, कट नीम के से भी नाम से जानते हैं। इंग्लिश में साथियों इसको करी लीव ट्री कहते हैं, संस्कृत में इसको कैडे, कैडेयर, कैडेयर कहते हैं और उड़िया में इसको भूरसुंगा कहते हैं उड़िया भाषा में। तो साथियों हर भाषा में इसका अलग-अलग नाम है, लेकिन फ़ायदे सभी में एक हैं। अगर आपकी भाषा में इसको क्या कहते हैं तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा साथियों। तो साथियों ये बहुत ही गुणकारी जो है प्लांट है। ये घरों की छत पे भी लगा सकते हैं, गमले में भी लगा सकते हैं, ज़मीन में भी लगा सकते हैं। ज़मीन में लगाने से बहुत बड़ा हो जाएगा, जैसा कि साथियों हमारे यहाँ देख रहे हैं गमले में लगा है, ये बहुत बड़ा हो गया है और इसकी पत्तियों का जो है बहुत ही मतलब लाभ और फ़ायदे हैं। तो सबसे पहले इसके बेनिफिट और यूजेस के बारे में बात करेंगे तो औषधि इसके, ये एक औषधीय प्लांट है और इसमें क्या होता है, औषधि के गुण होते हैं, इसको क्रूड ड्रग भी कहते हैं, मतलब एक कच्ची औषधि के रूप में भी उपयोग में लिया जाता है। तो ये सबसे पहले क्या होता है, बालों को झड़ने से रोकता है। साथियों इसके जो है क्या करते हैं, हेयर ऑयल में जो है इसकी लीफ जो है 20-25 लेके और उसको एक्सट्रैक्ट करके और उसका रस मिला के और उसको जो है बालों में लगाने से बाल जो है असमय नहीं झड़ते हैं, सफ़ेद नहीं होते हैं और उसको खाने से जो है डाइजेस्टिव सिस्टम भी बहुत ठीक रहता है। तो उससे क्या होता है, बाल नहीं गिरते हैं, पाचन स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है, कहने का मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी रखता है। साथ ही साथ क्या होता है कि हार्ट की बीमारी किसी तरह की नहीं होती है। साथियों इसकी सुबह सुबह जो है 4-5 पत्ती चबाने से जो है क्या होता है, मुंह में दुर्गंध नहीं आती और हार्ट एकदम स्वस्थ रहता है। साथियों इसमें बहुत ही हाई लेवल का जो है आयरन होता है, तो इसको सब्जी में जैसे डाल के खाने से, दाल में खाने से तो फ़ायदा मिलता है। और साथ ही साथ क्या होता है कि इसके अंदर आयरन है तो इसलिए एनीमिया की कमी को दूर करता है। जिन महिलाओं के अंदर खून की कमी होती है, खून की कमी को भी ये दूर करता है। साथ ही साथ ये क्या है कि शुगर रोगियों के लिए अमृत का काम करता है। शुगर रोगी इसको अगर सुबह उठ के चार पांच पत्ते ऐसे तोड़ के अगर चबा लेते हैं तो उनकी शुगर जो है बढ़ती नहीं है। निरंतर इस्तेमाल करने से शुगर बहुत ज़्यादा बढ़ती नहीं है। और साथियों, जो भी लोग मॉर्निंग सिकनेस से छुटकारा पाना चाहते हैं तो इस, इसका जो है मीठी नीम का सेवन ज़रूर करें। इसके पत्ते जो है भोजन के साथ साथ कच्चे भी सुबह जो है उठ के खाएं। साथ ही साथ ये क्या होता है कि आँख के रोगियों हैं, जैसे आँख में कोई प्रॉब्लम है, जैसे मोतियाबिंद का ऑपरेशन हुआ है, उनको जो है बहुत ही लाभकारी है। अगर पित्त विकार जिसको होता है, पित्त की विकार है और या गैस की प्रॉब्लम होती है, तो इसकी पत्तियां जो है उसका रस निकाल के पीने से जो है पित्त के विकार को दूर करता है। साथ ही साथ सरदर्द होता है, सरदर्द इसकी जो है दस बीस पत्तियों का रस निकाल के और उसको जो है तेल में मिक्स करके सर में लगाने से सर दर्द जो है दूर हो जाता है। बदहजमी जो है दूर करता है और मूत्र रोगियों के लिए बहुत ही अच्छी लाभकारी दवा है। और दाद खाज खुजली जिनको होती है, बहुत असमय हो जाती है, एक तरह से एक्जिमा हो जाता है, तो उसको जो है इसके जो है पीस के लगाने से जो है दाद खाज खुजली नहीं होती है, त्वचा रोग नहीं होता है। और फूलों को पीस कर और सर में लगाने से जो सर का दर्द है, फूल और उसके बीज होते हैं जो उसको पीस कर पत्तियां पीस के सर में लगाने से इसका सर का दर्द भी दूर कर देता है और मुंह की बदबू को दूर करता है। और जो है कफ की प्रॉब्लम है तो क्या होता है कि इसकी पत्तियों को हल्का सा भून के, हल्का सा, और उसको पीस के और जो है उसका रस निकाल के जो है दवाई के साथ मिक्स करके या शहद के साथ मिक्स करके लेते हैं तो खांसी वगैरह जो है इसको दूर करता है। और जो रोगी जो है जिनको भी बुखार आता है उसका जो है इसको सुबह जो है और शाम जो है सेवन करने से इसका रस जो है निकाल के पीने से बुखार भी दूर हो जाता है। और साथियों, इसका रस पीने से पेट के कीड़े भी मर जाते हैं, कीड़े जो है निकाल देता है। तो इस तरह से बहुत ही इसके लाभ हैं साथियों। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्रूड ड्रग पे डिस्कशन करेंगे। इसी के साथ विराम देंगे साथियों। नमस्कार।